भोपाल में चल रहे खनन कॉंक्लेव के दूसरे दिन खनन से जुड़ी योजनाओं के साथ साथ निवेश करने के इच्छुक उध्योग पतियों को सरकार से मिलने वाली सहूलियतों के बारे में जानकारी दी गई। कॉंक्लेव के दूसरे दिन खनन से जुड़ी योजनाओं और सरकार की और से दी जानकारी उध्योग पतियों को दी गई। करने हैं, आप खुब ट्रेनिंग कराईएं, हमारे इस्ट्री डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के साथ हम कॉनवर्जेंस करदेंगे, इस्ट्री ट्रेनिंग में जो इनसेंटिक दिये जा सकते हम आपको देंगे। इस कॉन्क्लेव में डेजियाना क्रूप के एमडी तेजुंदरपाल सिंग घुम्मन ने कॉन्क्लेव में आएं देश प्रदीश की अन्य उद्योग पतियों से भी मुलाकात की। दो दिवसिया इस माइनिंग कॉन्क्लेव को लेकर आयोचन स्थल पर एक एक्जिबिशन भी लगाए गई थी। इस एक्जिबिशन का भी अवलोकन टेच्याना क्रूप के एमडी तेजुंदरपाल सिंग घुम्मन ने किया और महत्वपून जानकारी हासिल की। मदिप्रदीश सरकार के इस आयोचन को लेकर देच्याना क्रूप के एमडी तेजुंदरपाल सिंग घुम्मन ने इसकी सराहना करते हुए सरकार के प्रयासों की प्रश्वनसा की। कि यह जो इस बार गवर्मेंट ने इनिशेटिव लिया है अभी तक क्या होता था कि कोई भी इन्वेस्मेंट प्लांस यह जो भी इस तरह के प्रोग्रम साथ है तो उसमें से बहुत छोटा सा आधे घंटे का इगंटे का स्लॉट सिर्फ माइनिंग को दिया जाता था इस ब नए इन्वेस्टर्स हैं यहां जो माइन से रिलेटेड बाकी चीजों के अधर बिजनिसेस को प्रोग्रमोट कर रहे हैं उनको बहुत नॉलेज भी मिलेगी और एक प्लेटफॉर्म पे उनको बहुत सारी सीजों के सॉलूशन गुए गोर्दलभे कि इस खनन कॉंक्लिव मे देश विदेश से करीब 600 से ज्यादा प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया है। कॉंक्लिव की माध्यम से खनीज संपदा के शेत्र में प्रदीश की ताकत का हिसास भी उद्यमयोको कराया गया है। जिससे खनन के शेत्र में काम करने वाले उद्यमयोको भी काफी फाइदा बीरो रेपोर्ट डेजुयाना निउस इन्दोर